ओम शांति। आज आपका 106 दिन का वरदान, ईश्वरीय वरदान में आज परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि किस प्रकार से माया या हमारे अंदर की कमजोरियाँ और बढ़ जाती हैं और उनको हटाने का एकमात्र तरीका कौन सा है कि हम देखें कि हमारी जो भी कर्मेंद्रियाँ हैं, या सबसे पहले देखा जाए तो सूक्ष्म कर्मेंद्रियाँ, सूक्ष्म कर्मेंद्रिय होगी आत्मा की कर्मेंद्री, जैसे कि मन कहाँ लगता है, बुद्धि कहाँ जाती है और संस्कार कहाँ खींचते हैं हमें। उसके बाद में आती हैं हमारी ये पाँच कर्मेंद्रियाँ जो कि आत्मा ही कंट्रोल कर रही होती है और फिर ये कर्मेंद्रियों के द्वारा हम वो कर्म करते हैं। तो आकर्षण में आना और आकर्षण से मुक्त होने का राज आज परमात्मा बताते हैं। देखें क्या कहते हैं परमात्मा। तो आज बाबा तो आज बाबा कहते हैं आसक्ति को अनासक्ति, आसक्ति को अनासक्ति। किसी से हम क्या होते हैं, आसक्ति होती है हमें, मतलब कि अट्रैक्शन होता है, लगाव होता है। आसक्ति को अनासक्ति, उसको क्या करना है, फ्री करना है अट्रैक्शन से या किसी लगाव से मुक्त होना, उसको कहते हैं अनासक्ति। में परिवर्तन करने वाले शक्ति स्वरूप भवा। आसक्ति को, अट्रैक्शन को अनासक्ति, फ्री ऑफ अट्रैक्शन में परिवर्तन करने वाले शक्ति स्वरूप भवा। तो आज के वरदान का विस्तार है शक्ति स्वरूप बनने के लिए। परमात्मा कहते हैं कि हम कभी-कभी क्या होते हैं, आसक्ति होती है हमारे अंदर तो हम शक्तिहीन हो जाते हैं, पता नहीं क्या करूं, क्या राइट है क्या रॉन्ग है, हमारे अंदर निर्णय लेने की शक्ति नहीं होती है क्योंकि हमारे अंदर लगाव होता है, किसी व्यक्ति से लगाव होता है तो ये ना बोल दूं कहीं मुझसे छूट ना जाए, कहीं मुझसे बुरा ना मान जाए। लेकिन हम उसमें भी जो डिसीजंस होते हैं, जो निर्णय होते हैं, उसमें हम परखने की शक्ति को खो देते हैं कि ये सही क्या है, गलत क्या है। और हम लगाव होने के कारण वस्तुओं से, व्यक्तियों से हम गलत डिसीजन ले लेते हैं, ये गलत निर्णय ले लेते हैं, जिस कारण हमारे कर्म बुरे होते जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं शक्ति स्वरूप बनने के लिए आसक्ति को अनासक्ति में बदली करो, है ना। तो विजडम को यूज करना है, विवेक को यूज करना है। तभी परमात्मा ने हमें दिया है अपने आप को आत्मा समझो। अगर मैं आत्मा हूं तो फिर जैसे गीता में कहा गया था कि तुम्हारे ये मामा, काका, भतीजा, पिता, पत्नी, बहू, ये तुम्हारे कोई नहीं लगते, अब तुम्हें इनसे मुक्ति पानी है, इनको मार देना है। मार देना मतलब ये नहीं कि खत्म कर देना, लेकिन मन में उनके प्रति मोह को मारना, ना कि उनको मारना। तो परमात्मा का ज्ञान जो है हमने गलत तरीके से ले लिया कि सबको मार डाला गया उसमें महाभारत में, लेकिन वो मोह को मारने के बारे में बात की जाती थी। तो बाबा कहते हैं उसी तरीके से हमारे अंदर भी जब ये आसक्तियाँ आती हैं, हमें किसी से मोह होता है, तो हम निर्णय करने में हम पीछे हट जाते हैं कि राइट क्या है, गलत क्या है। किसी को राइट डिसीजन या कोई चीज़ राइट हो वो बताने में हम भूल जाते हैं। अगर हम अपने आप को उम्र के हिसाब से छोटा समझते हैं और कोई बड़ा अगर कुछ गलती करे तब भी हम हाँ जी हाँ जी बोलते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं हर एक को आत्मा देखो तो जो सही है उसको आप मधुरता से, प्रेम से, प्यार से समझाओ कि क्या गलत क्या सही है, ना कि मोह में आकर के क्या होगा कैसे होगा, या देह अभिमान में आकर के कि मैं तो छोटा हूँ, मेरी बात सही मानी जाएगी नहीं मानी जाएगी। तो शक्ति स्वरूप बनने के लिए परमात्मा कहते हैं। तो बाबा कहते हैं शक्ति स्वरूप बनने के लिए आसक्ति को अनासक्ति में बदली करो, है ना। किसी डिपेंडेंसी को क्या करो, परिवर्तन करो, इंडिपेंडेंट बनो। अपनी देह में किस किस चीज में हो सकती है, अपनी देह में हो सकती है। तो अगर देह में है, हाय मेरा शरीर तो बहुत ही कोमल है, हाय मैं बहुत ही नाजुक हूँ, हाय मैं तो आत्मा हूँ शरीर नहीं हूँ। तो ये चीज को अगर समझे तो जैसे इसको चलाऊँगी मैं आत्मा या चलाऊँगा मैं आत्मा, वैसा ये शरीर बन जाएगा। तो अपनी देह में अगर आसक्ति है, अटैचमेंट है, लगाव है, तो सिर्फ इसको संवारते रहेंगे, इसका ही देखभाल करते रहेंगे, तो फिर हम आध्यात्म के मार्ग में या अपनी बुद्धि को हम तीक्ष्ण कैसे, उसको तीखा कैसे बनाए, वो हम नहीं कर पाएंगे। फिर संबंधों में जैसे भी बात करी, कोई बड़ा या कोई छोटा हो गया कि अपने रिलेटिव्स को हम कुछ कह नहीं सकते, राइट क्या है रॉन्ग क्या है, मधुरता से, ये नहीं कि हम किसी को रिवेंजफुल होकर के या किसी को हम दिखा दें कि उनकी सही क्या जगह है, इस प्रकार के भाव और अभाव में आकर के नहीं, गलत भावना से नहीं और गलत एटीट्यूड से या वृत्ति से नहीं, लेकिन जो सत्य है उसको प्यार से मधुरता से कहना, उसके बाद में छोड़ देना। तो संबंधों में कि कमज़ोर महसूस करना कि मैं कैसे कहूँ इनको, ये तो बुरा मान जाएंगे तो फिर मेरा बाकी काम नहीं करेंगे ये, तो ये सारी चीज़ों से अटैचमेंट नहीं रखना। सत्य की राह पे चलने से खुद भी हल्के रहते हैं, औरों को भी हल्का बनाते चलते हैं। तो कोई भी पदार्थ में यदि कहाँ भी पदार्थ में भी खाने की चीज़ें हो गई, सामान हो गया, उसमें अगर आसक्ति है तो वहीं पे मन मोटाव आ जाता है। मेरा तरीका राइट है, मैंने जो बोला वो राइट है, इसको ऐसे नहीं ऐसे करो, यही चीज़ है, मेरा यूं क्यों ख़राब कर दिया, मैंने बोला था ना। तो ये सारी चीज़ों में अगर आसक्ति है तो हमारे रिलेशनशिप्स में बहुत सारी जगहों पे हमारा क्या होता है, सहन करने की शक्ति या उस सिचुएशन को सामना करने की शक्ति, चाहे वो पदार्थ हो, चाहे वो मनुष्य आत्मा हो, चाहे संबंधी हो, तो और चाहे देह हो, देह को कुछ हो गया तो बहुत ही सैड हो गए, उदास हो गए हम, है ना। तो ये सारी चीज़ों से अगर हमारी आसक्ति टूटेगी, एक मैं अगर आत्मिक अनुभूति करना चाहता हूँ आत्मा, तो मुझे इन सारी चीज़ों से अपनी आसक्ति को छोड़ते जाना है। तो उसके लिए क्या है, मैं आत्मा हूँ, शरीर नहीं हूँ, और सारे सब और जितनी भी आत्मा उनको आत्मिक स्वरूप में देखना जरूरी है। फिर परमात्मा कहते हैं कोई भी पदार्थ में यदि कहाँ भी आसक्ति है तो माया भी आ सकती है। आसक्ति से कितना अच्छा परमात्मा ने कहा, आसक्ति है किसी चीज़ से तो माया भी आ सकती है। माया किस प्रकार से आएगी? मोह में आएगी, लोभ में आएगी पदार्थों के, है ना? या अटैचमेंट होगी किसी चीज़ से या व्यक्ति से या पदार्थों से अटैचमेंट होती है। उसी में हम क्या रहते हैं? विलीन रहते हैं, आत्मा उसी में रहती है, फंसी हुई रहती है। तो वो क्या होता है? माया भी आ सकती है परमात्मा कहते हैं। और शक्ति रूप नहीं बन सकते इस कारण से। फिर निर्णय करने की शक्ति, क्या राइट क्या रॉन्ग, क्या खाना क्या नहीं खाना, क्या लगाना क्या नहीं लगाना, किन इंसानों के साथ में रहना, किन आत्माओं के साथ में संबंध बनाना, किन के साथ नहीं बनाना, ये हम भूल जाते हैं अटैचमेंट के कारण। तो परमात्मा कहते हैं, है तो माया भी आ सकती है और शक्ति रूप नहीं बन सकते, इसलिए पहले अनासक्त, किसी से भी अटैचमेंट नहीं, अनासक्त बनो, तब माया के विघ्नों का सामना कर सकेंगे। अगर अटैचमेंट होगा तो विजडम खत्म हो जाती है हमारी, विवेक खत्म हो जाता है। विघ्नों के आने पर चिल्लाने व घबराने के बजाय, कब चिल्लाएँगे कब घबराएँगे? जब हमारा अटैचमेंट होगा तो हम क्या करें क्या करें, क्या बोलें क्या बोलें, क्या करें क्या करें, होता है ना। तो ये चिल्लाना घबराना नहीं। पहले मैं कौन, मेरा कौन, परमपिता परमात्मा, और अब मुझे आत्मिक दृष्टि से विवेक क्या कहता है उसके हिसाब से निर्णय करना और उसके हिसाब से परखना है क्या राइट क्या रॉन्ग है ना। घबराने के बजाय शक्ति रूप धारण कर। कौन सा शक्ति? जैसे दिखाते हैं ना, काली माँ की शक्ति दिखाते हैं कि जो भी हो कले कलेश होते हैं, जो कालापन होता है उसको निकालना अपने अंदर। उसके द्वारा फिर दुर्गा माता के दिखाते हैं शक्ति स्वरूप, तो दुर्गुणों को हटाना अपने अंदर। अगर मेरे अंदर लोभ है तो फिर मैं किसी को कैसे कहूँगा कि आप लोभी क्यों बन रहे हो? तो अपने अंदर के दुर्गुणों को निकालो, तभी हम किसी को कह पाएँगे राइट क्या है, है ना। बजाय शक्ति रूप धारण कर लो तो विघ्न विनाशक बन जाएँगे। तो हम आगे विघ्नों को हटाते जाएँगे और रास्ते क्लियर होते जाएँगे। नहीं तो हम लोभ लोभ में फंसे हुए, मोह में फंसे हुए, चीज़ों के पीछे फंसे हुए हम तरक्की नहीं कर पाते हैं आगे जीवन में इस कारण से। तो परमात्मा हमें इस कारण से ये सिखाते हैं और हम इसको गहरे तरीके से समझें कि आज परमात्मा ने कहा क्या है हमारे भले के लिए, ताकि हम जीवन में आगे बढ़ते चलें हर एक मार्ग में। तो आज का आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें और आप तंदुरुस्त रहें शरीर से भी। ओम शांति।